हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का द फेवरेट Stock में। और आज हम बात करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। Yes Bank ने जो है एनएससी और बीएसई में अपने आंकड़ों को शो किया है कि क्वार्टर फोर में वो कैसा एक परफॉर्मेंस दिखाने वाले हैं। और विश्वास मानिए, इस आंकड़े को समझने के बाद आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से Yes Bank जो है वो इस टाइम पर काम कर रहा है। दोस्तों एक एक पॉइंट को मैं समझाने वाला हूं। आप चलिए सीधे चलते हैं उन आंकड़ों की तरफ। मैं बीएसई की साइट पे भी आया हूं, यहाँ मैंने Yes Bank को ओपन किया है। नीचे जैसे ही आप जाएंगे तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर अनाउंसमेंट में आज के दिन मतलब पांच तारीख को Yes Bank ने कुछ यहाँ पर अनाउंसमेंट की हुई है। देखिए मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो ये वाला पेज ओपन होगा। यहाँ पर जो पीडीएफ है, इस पीडीएफ पे आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाने वाला है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है Yes Bank ने एनएससी, राइट, एनएससी और बीएसई को दोनों को ही लेटर सबमिट किया है। यहाँ पर अगर आप थोड़ा नीचे से करेंगे तो देखिए ये पूरी डिटेल दी हुई है। इसको मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूं कि आखिरकार कैसा परफॉर्मेंस इस क्वार्टर में Yes Bank ने किया है। तो चलिए दोस्तों डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो ए पॉइंट है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा है लोन्स एंड एडवांसेस। ये क्या होता है? बैंक ने कितने लोन्स दिए ये उसके बारे में है। तो अगर आप देखें, अगर मैं बात करूं दिसंबर के मंथ की, अगर आप यहां पर देख पाए तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि one lakh sixty nine thousand seven hundred twenty one crore. अगर आप ये सारी वैल्यूज जो है वो करोड़ पे हैं, अगर आप यहां पर देखें तो आपको दिखाई दे रहा होगा, राइट। तो इतने करोड़ रुपए जो हैं दिसंबर के क्वार्टर में जो है Yes Bank ने बांटे थे और अभी वो बढ़कर one lakh seventy two thousand eight hundred fifty crore हो चुका है। मतलब अगर हम मार्च की बात करें, यहां पर आप देखें तो आपको दिखाई देगा कि यस ये बढ़ चुका है दोस्तों, तकरीबन 1.8% की ग्रोथ है। और सबसे बड़ी बात जो आप यहाँ पर दिखाई देगी वो ये है कि year on year, last year में हमको पता है कितना बड़ा एक लॉस हुआ था, क्रैश हुआ था, फ्रॉड हुआ था। अभी वहां से भी ये उबर कर आ चुका है। ईयर ऑन ईयर भी यहाँ पर 0.8% का ग्रोथ है, बढ़त है। अगर आप यहाँ पर देखें तो समझ में आएगा। ये एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों। सो ये हमेशा ज्यादा होना चाहिए, जितना ज्यादा लोन बांटेगी बैंक उतना ज्यादा प्रॉफिट होगा उनको, राइट। तो यहाँ पर हमको एक बढ़त नजर आ रही है दोस्तों, ठीक है। अभी चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, मतलब बी। बी पॉइंट क्या है? डिपॉजिट जहां पर लिखा हुआ है। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर लिखा है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट। अगर आप यहाँ पर ध्यान दें तो आपको दिखाई दे रहा होगा। ये जो है दोस्तों क्या होता है मैं आपको बता दूं कि जितना कम हो उतना अच्छा होता है। मतलब बैंक ने बाहर से कितना लोन लिया, कितने की जरूरत पड़ी। देखिए बैंक का बिजनेस कैसा होता है, बैंक जो है क्या करता है, बाहर से मतलब कहीं और से लोन लेता है। क्या करता है वो? लोन लेता है दोस्तों। कहीं बाहर से लोन लिया, इस लोन को वापस से उसने पब्लिक में बांट दिया, यस पब्लिक में बांट दिया दोस्तों, और वहां से जो इंटरेस्ट मिलता है वो पैसे कमाता है। बाहर से पैसे लेने में सिर्फ एक प्रॉब्लम है कि उनको भी इंटरेस्ट देना होता है। पब्लिक से तो इंटरेस्ट मिलता ही है, लेकिन लेकिन उन्होंने जहां से पैसे लिए हैं वहां पर भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो ये जितना कम होता है उतना अच्छा होता है। अगर आप देखें गौर से तो लास्ट क्वार्टर में ये तकरीबन सात हजार तीन सौ पंचानवे करोड़ था। अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हो तो आपको दिखाई देगा, राइट। और इस क्वार्टर की अगर हम बात करें तो ये आपको दिखाई दे रहा होगा छह हजार आठ सौ छियानवे करोड़ प्रीवियस क्वार्टर। तो यहाँ पर तकरीबन माइनस सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट, ये सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट से कम हुआ है दोस्तों। अगर आप यहाँ पर नजर डालें तो आपको दिखाई देगा। ये एक बहुत अच्छी बात है दोस्तों, ये कम होना चाहिए और ये कम हुआ है। इसके बाद अगला पॉइंट जो है वो है कासा, मतलब करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट। अगर आप यहाँ पर देखें, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, देखिए तो दोस्तों ये जितना ज्यादा करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट में दोस्तों जितना ज्यादा पैसा रहेगा उतना अच्छा है, क्योंकि इन पैसों पर बहुत ज्यादा कम इंटरेस्ट देना होता है पब्लिक को, और इन्हीं पैसों को जो है बैंक बांटती है लोन देने के लिए और दूसरे बिजनेस करने के लिए। तो ये जितना ज्यादा होगा ये उतना अच्छा होता है। तो अगर आप ध्यान दें ये लास्ट क्वार्टर में तकरीबन सैंतीस हजार नौ सौ तिहत्तर करोड़ था, अगर आप यहाँ पर देख रहे हो, और इस क्वार्टर में ये बढ़कर बयालीस हजार पांच सौ सतासी करोड़ हो चुका है, which is a very good amount. तकरीबन 12.2% से दोस्तों ये बढ़ा है और ये बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों अभी तक जितनी वैल्यूज हमने देखी सब जगह पर Yes Bank ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। चलिए अब चलते हैं सी पॉइंट की तरफ। सी पॉइंट क्या है? क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो। अगर आप यहां पर देखें तो मैं यहां की बात कर रहा हूं, राइट, सी पॉइंट की। अब देखें यहां पर, अ, कैसा होता है, पहले मैं आपको इसको समझाने से पहले बता दूं कि देखिए मार्च में मतलब 2020 में ये 162.7% था, यहां पर देखें दिसंबर में ये घटकर 116 हुआ और अभी और घटकर ये 106 हो चुका है, राइट। अब ये क्या होता है, क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो जो होता है दोस्तों उसको हमेशा बैंक को 100% और उससे कम मेंटेन करना होता है, मतलब 100% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। और अगर आप ध्यान दें तो लास्ट ईयर ये तकरीबन 162% हो गया था, मतलब अपने जितने पास में लिक्विडिटी है उससे बासठ परसेंट ज्यादा ये बैंक पैसे दे चुकी थी। और ये किसी भी बड़े-बड़े बैंक पे अगर हम बात करें तो 100% से नीचे होता है, मैक्सिमम 100%, इससे ज्यादा नहीं चाहिए। दिसंबर के क्वार्टर में इसे कम किया, तकरीबन 116% किया, और अभी के क्वार्टर में ये 106% हो गया है। मतलब मानकर चलिए अगले क्वार्टर में तो ये खत्म ही हो जाएगा। मतलब ये बहुत एक पॉजिटिव पॉइंट आप बोल सकते हैं फॉर श्योर। सो ये भी एक और अच्छी बात हो गई देखा जाए तो, राइट। अभी लास्ट पॉइंट है दोस्तों डी पॉइंट, और वो है लिक्विडिटी कवरेज रेशियो। अगर आप नीचे देखें तो मैं यहां की बात कर रहा हूं, राइट। सो लिक्विडिटी, बैंक के पास में कितनी लिक्विडिटी है, और लिक्विडिटी हमेशा अच्छी होनी चाहिए बैंक के पास, तभी तो बैंक काम कर पाएगा। और आप लास्ट ईयर की बात करेंगे ना तो यहाँ पर मात्र 40% की लिक्विडिटी रह गई थी। अगर आप यहाँ पर देखें तो आपको समझ में आएगा मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, जो कि बहुत कम होती है, 100% से ऊपर होनी चाहिए लिक्विडिटी। दिसंबर में इसको अचीव कर लिया गया था, तकरीबन वन वन वन, एक सौ ग्यारह पॉइंट टू परसेंट की लिक्विडिटी हो गई थी। और अभी फिलहाल अगर आप देखें तो तकरीबन एक सौ तेरह दशमलव नौ परसेंट की लिक्विडिटी Yes Bank के पास में है, which is a very good amount, बहुत ही अच्छा अमाउंट दोस्तों ये है। 100% क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट हैं बहुत ही अच्छे आने वाले हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। हर एक पॉइंट पर Yes Bank खरी उतरी है। इसके बावजूद भी हमें आज के दिन जो है दोस्तों Yes Bank के प्राइस में थोड़ी बहुत कमी देखने के लिए मिली है। अभी इसमें सबसे बड़ा रीजन दोस्तों ये है कि आज के दिन जो मार्केट था वो कंप्लीटली डाउन गया है। देखे हो सेंसेक्स, निफ्टी, निफ्टी बैंक जो है सारे के सारे इंडेक्सेस जो है वो डाउन गए। उसके बीच भी अगर हम बात करें स्पेशली Yes Bank की, तो उसने मेंटेन किया अपने आप को और इतना भी गिरने नहीं दिया, बहुत कम ये स्टॉक आज के दिन गिरा है। सो शॉर्ट में दोस्तों अगर मैं बताऊं तो जिस दिन भी Yes Bank के अभी क्वार्टर फोर रिजल्ट आएंगे फॉर श्योर उस दिन ये ये शेयर जो है अपर सर्किट लगाएगा, एक अच्छे खासे लेवल पर ऊपर जाने वाला है, इसमें कोई भी शक नहीं है। सारे आंकड़े मैंने आपको समझाए हैं और सब जगह बहुत ही अच्छी एक ग्रोथ दिखाई दी है। बाकी दोस्तों आपका क्या सोचना है कि Yes Bank कैसा परफॉर्मेंस कर सकता है और आपका क्या यहाँ पर आउटलुक है, मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, पसंद ना आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। यहां तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में।